हेलो फ्रेंड्स, यदि आपके पीरियड्स आ रहे हैं और बार बार आपको ये सुनने को मिल रहा है कि पीरियड्स के टाइम पर काम नहीं करना, एक्सरसाइजेज नहीं करनी है और आराम ही आराम करना है, तो ये एक मिथ है। मैं dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपके इसी मिथ को तोड़ने जा रही हूँ कि आखिर आप पीरियड्स के टाइम पर क्या कर सकते हैं और क्या नहीं। सबसे जो कॉमन सवाल पूछा जाता है कि क्या एक्सरसाइजेस अलाउ हैं, क्या हम एक्सरसाइज कर सकते हैं या हमें पूर्णतया बेड रेस्ट करना होता है। तो ये सवाल बिल्कुल सही है कि पीरियड्स के टाइम पर आखिर हम कितने लेवल की फिजिकल एक्टिविटी कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो भी फिजिकल एक्टिविटी करनी होगी वो आपकी बॉडी कैपेसिटी के अकॉर्डिंगली होती है। और डेफिनेटली जब पीरियड्स आ रहे होते तो एक लेडी को ब्लीडिंग हो रही होती है और जब भी किसी तरीके की आपके शरीर से कोई खून बह रहा है, रक्त बह रहा है, तो डेफिनेटली आपके शरीर में कमज़ोरी डेवलप होती है और आपके काम करने की कैपेसिटी नॉर्मल से कम हो जाती है। तो आप उतना अच्छा काम नहीं कर पाते हैं कि जितना कि आप नॉर्मल टाइम में कर पाते हैं। दूसरा, जब भी पीरियड्स आते हैं तो थोड़ा सा पेन भी होता है, किसी को कम होता है, किसी को ज़्यादा होता है, नहीं लोअर एब्डोमेन पेन यानी पेडू का दर्द है, बैकएक है और थाइस के अंदर भी पेन हो, रेडिएट होता है। तो इस तरीके से लोअर बॉडी के अंदर काफ़ी हद तक पेन बना रहता है कि जो आपको अनकंफर्टेबल कर देता है और कई बार आपको चलने फिरने में भी परेशानी आ जाती है क्योंकि पैड आप यूज़ करते हैं, थाइस के आगे स्वेलिंग आ जाती है तो चलने में भी दिक्कत आने लगती है। बैकएक होता रहता है, बैकएक के कारण आप सिटिंग का काम नहीं कर पाते हैं और आपको कई बार लगता है कि आप लेट जाएं और लेटने की इच्छा आपकी बार बार बनी रहती है और ब्लीडिंग हैवी होने के कारण वीकनेस महसूस होती है और किसी किसी को क्रैम्प्स भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं, क्लॉट्स पास हो रहे हैं, तो ऐसे चक्कर में किसी को घबराहट और चक्कर भी आ जाते हैं। ऐसी स्थिति में कई बार पसीने भी आ जाते हैं और वीकनेस आने के कारण किसी किसी को चक्कर आने के कारण गिर भी जाते हैं। तो ये बहुत सारी स्थितियाँ वेरीड कंडीशंस हैं जो हर लड़कियों में अलग अलग देखी जाती है और ये जब पीरियड शुरू होते हैं उस टाइम पर ज़्यादा देखी जाती है और जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है तो फीमेल इसके लिए यूज टू हो जाती है और ये स्थिति थोड़ी कम होती जाती है, यानी कि फीमेल लर्न द थिंग्स कि how to manage the periods. अब सवाल ये आता है कि हम किस लेवल की कितनी एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपकी फिजिकल कैपेसिटी में यदि आप रेगुलरली एक्सरसाइज कर रही हैं तो आप उतने लेवल की एक्सरसाइज कर सकती हैं, यानी कि यदि आप रेगुलरली एक दो किलोमीटर तीन किलोमीटर की वॉक करती हैं तो आप कर सकती हैं। हो सकता है कि तीन किलोमीटर रोज़ करती हैं तो आज आप दो किलोमीटर कर लीजिए और या थोड़ा कम कर लीजिए जितना कि आपको कंफर्टेबल हो। और यदि आप जैसे जिम जाती हैं और नॉर्मल वेट लिफ्टिंग करती हैं तो आप उतनी ही कर सकती हैं। तो जिस दिन आपके पीरियड्स हो उस दिन आप लोअर बॉडी की एक्सरसाइजेस को अवॉइड कर सकती हैं, यानी कि लेग्स की स्क्वाटिंग वगैरह को एक बार थोड़ा रोक सकती हैं। उस दिन ना करें, दो दिन ना करें, जब आपकी पीरियड्स हैवी आ रहे हैं बाद में कर सकते हैं। अपर बॉडी की एक्सरसाइजेज आप आराम से कर सकती हैं, शोल्डर्स है, चेस्ट है, बैक है, ये सारी एक्सरसाइजेज आप कर सकती हैं, इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। हाँ, इस टाइम के लिए हम आपको एरोबिक्स की सलाह अगर आप रेगुलर करती हैं तो आप करिए, और अगर आप रेगुलरली एरोबिक्स नहीं करती हैं तो पीरियड्स के टाइम पर ट्राई नहीं कीजिए, क्योंकि इनमें जो बॉडी का स्टेमिना चाहिए होता है वो काफ़ी ज़्यादा चाहिए होता है और इस टाइम पर वीकनेस की स्थिति के कारण कई बार आपके गिरने की संभावनाएं बन जाती हैं, तो एरोबिक्स को आप अवॉइड कर सकती हैं। पीरियड्स के टाइम पर स्विमिंग कर सकती हैं, बट आपको टेम्पोन्स या मेंस्ट्रुअल कप यूज़ करना पड़ेगा। यदि आप मेंस्ट्रुअल कप और टेम्पोन के साथ कंफर्टेबल नहीं हैं और आप अगर पैड यूज़ कर रही हैं तो definitely you can not go for the swimming, you have to avoid that swimming. But swimming एक अच्छी एक्सरसाइज है, अच्छी फिजिकल एक्टिविटी है, सूदिंग एक्सरसाइज है, तो आप अगर कंफर्टेबल हैं मेंस्ट्रुअल कप यूज़ कर सकती हैं या टेम्पोन यूज़ कर सकती हैं तो आप स्विमिंग आराम से जा सकती हैं, जो कि आपको बॉडी में फ्रेशनेस भी देगा और एक एनर्जी भी देगा। इसके साथ ही यदि आप योगा करती हैं तो आप डेफिनेटली योगा ज़रूर कर सकती हैं। योगा में बहुत सारे आसन होते हैं जो आपको पीरियड्स के दर्द से निकलने में भी हेल्प करते हैं और आपके मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, दर्द को काफ़ी हद तक कंट्रोल करते हैं। इसमें जो सबसे पहली जो एक्सरसाइज होती है तो यानी कि आप बैठकर आप ध्यान लगा सकती हैं, साथ ही आप अनुलोम विलोम जैसी एक्सरसाइजेस कर सकती हैं, गहरी सांस लेना छोड़ना, ऐसी एक्सरसाइज ये आराम से की जाती है, इसमें किसी प्रकार का प्रॉब्लम नहीं होता है। और अपने बैक को स्ट्रेंथ करने के लिए आप भुजंगासन कर सकती हैं और हलासन कर सकती हैं यदि आप रेगुलरली करती हैं। कोई भी चीज़ आपको नई नहीं ट्राई करनी है, जो आप रेगुलरली करते आ रहे हैं उन्हीं को करना है। साथ में आप ट्री पोज भी कर सकती हैं, ट्री पोज में किसी प्रकार का कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, लेकिन यदि आप रेगुलरली नहीं करते तो मैं फिर से कहूँगी कि आप इनको अवॉइड कीजिए। आप रेगुलर करती हैं तो ही कीजिए। इसके साथ ही चक्रासन भी किया जा सकता है, बटरफ्लाई आसन किया जा सकता है, भुजंगासन आप कर सकती हैं। और इसके साथ ही एक सबसे अच्छा आसन होता है शवासन, जिससे कि आप अपनी बॉडी बॉडी को रिलैक्स कर सकती हैं और सारी मसल्स को रिलैक्स आउट करके आपके बैक एक को और लोअर एब्डोमेन मसल्स को रिलैक्स कर सकती हैं। और यदि आपको थोड़ा सा नीचे लूजपन लग रहा है या और कोई अनकम्फर्टनेस हो रही है तो जो लामबंद आसन होता है वो आप कर सकते हैं। इसमें पेल्विक फ्लोर की मसल्स को टाइटन किया जाता है और अपने आप छोड़ा जाता है, जिससे कि नीचे की मसल्स थोड़ी स्ट्रॉन्ग बनती हैं और क्लॉट्स वगैरह को पास होने में हेल्प मिलती है, जिससे कि थोड़े से क्रैम्प्स आपके कंट्रोल हो सकते हैं। तो इस तरीके से आप वॉक कर पे जा सकती हैं। अगर रेगुलरली जिम जाती हैं तो जिम जा सकती हैं। लोअर बॉडी की एक्सरसाइजेज आप अवॉइड कीजिए और अपर बॉडी की एक्सरसाइजेज आप कर सकती हैं। स्विमिंग यदि आप रेगुलरली जाती हैं तो आप डेफिनेटली स्विमिंग जा सकती हैं, स्विमिंग एंजॉय कर सकती हैं। और योगा करती हैं तो आप योगा ज़रूर करिए और उसमें जो हल्के आसन हैं जो आराम से हो सकते हैं वो ज़रूर कीजिए। और थाइस के जो आसन हैं जैसे कि स्क्वाटिंग पोजीशन वाले हैं, मलासन है, ये आप थोड़ा अवॉइड कर सकती हैं। और बैकएक के लिए और पेल्विक मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाने वाली एक्सरसाइजेस आप कर सकती हैं। और इसके साथ ही आप थोड़ा सा मेडिटेशन करिए जिससे कि आपका स्ट्रेस रिलीफ हो और आप शांति से थोड़ी देर लाइफ का एंजॉय कर सकें।
इसके अलावा और कोई सवाल है आपके इससे रिलेटेड तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।